हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Alfonso de Albuquerque की। Albuquerque जो भारत में पुर्तगाली गवर्नर के रूप में Almeida के उत्तराधिकारी बने, पूर्व में पुर्तगाली शक्ति के वास्तविक संस्थापक थे। एक कार्य जिसे उन्होंने अपनी मृत्यु से पहले पूरा किया था। उन्होंने पुर्तगाल के लिए समुद्र के सभी प्रवेश द्वारों की ओर से ठिकाने स्थापित करके हिंद महासागर का रणनीतिक नियंत्रण हासिल किया। पूर्वी अफ्रीका में लाल सागर के पास Ormuz में पुर्तगाली गढ़ थे, Malabar में और Malacca में। Albuquerque के तहत पुर्तगालियों ने अन्य जहाजों के लिए एक परमिट प्रणाली शुरू करके और इस क्षेत्र के प्रमुख जहाज निर्माण केंद्रों पर नियंत्रण का प्रयोग करके अपनी ताकत को मजबूत किया। जहाज निर्माण के लिए खाड़ी और लाल सागर क्षेत्र में लकड़ी की अनुपलब्धता ने भी पुर्तगालियों को उनके उद्देश्यों में मदद की। Albuquerque ने 1510 में बीजापुर के सुल्तान से Goa का अधिग्रहण किया। आसानी से बीजापुर के सुल्तान का प्रमुख बंदरगाह सिकंदर महान के समय से यूरोपीय लोगों के अधीन होने वाला भारतीय क्षेत्र का पहला हिस्सा बन गया। उनके शासन की एक विशेषता सती प्रथा का उन्मूलन था। पुर्तगाली पुरुष जो यात्रा पर आए थे और भारत में वापस आ गए थे, उन्हें Albuquerque के समय से ही स्थानीय पत्नियों को लेने के लिए प्रोत्साहित किया गया था। Goa और उत्तर के प्रांत में उन्होंने खुद को गांव के जमींदारों के रूप में स्थापित किया। अक्सर नई सड़कों और सिंचाई कार्यों का निर्माण तंबाकू और काजू जैसी नई फसलें या नारियल की बेहतर रोपण किस्मों के अलावा नारियल के बड़े पेड़ों को रोपने के अलावा कायर की आवश्यकता को पूरा करने के लिए हेराफेरी और डोरी Goa और कोचिन जैसे शहरों में वे व्यापारी होने के साथ साथ कारीगर और शिल्पकार के रूप में बस गए। ऐसे अधिकांश पुर्तगाली पुर्तगाल के बजाय अपनी नई बस्तियों को घर के रूप में देखने आए। तो यदि Alfonso de Albuquerque की कहानी वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।